Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं मर्जी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करेंगे कि कल जो है आपके 31 दिसंबर को बत्तीस हज़ार पद के लिए जो है वो विज्ञप्ति जारी कर दिया गया था। तो आज है आपका 1 जनवरी 2022। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि ये जो बत्तीस हज़ार नए पद, जो बत्तीस हज़ार पद हैं, इसके लिए जो विज्ञप्ति जारी किया गया है उसके बारे में हम डिटेल में जो है वो डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर क्या है इसकी एलिजिबिलिटी उसके बारे में जो है हम जानेंगे। और आपको पता है कि यहाँ पर जो है कि CTET जिन्होंने क्वालिफाई है, जो CTET पहले से ही क्वालिफाई हैं, क्या वो आवेदन कर सकते हैं इस REET बत्तीस हज़ार पद के लिए, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर बात हम करेंगे कि अदर स्टेट्स वाले जो हैं उनको कितना सीट मिलेगा, उसके बारे में जो है हम डिटेल में जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और यहाँ पर जो है कल का जो विज्ञप्ति जारी हुआ है उसके बारे में जो है हम देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस को जो है वो विज्ञप्ति जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको पढ़ लेंगे ताकि हम जो है वो पूरा कंफर्म जो है इन्फॉर्मेशन जो है वो पूरा कंफर्म एक तरीके से हो जाए। तो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर जो दिया गया है कि प्राथमिक शिक्षा विभाग राजस्थान प्राथमिक शिक्षा विभाग और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के अंतर्गत जो है अध्यापकों के टोटल बत्तीस हज़ार, यहाँ पर देखेंगे बत्तीस हज़ार पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञप्ति जारी कर दी गई है, जिसके अंतर्गत प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय जो हैं लेवल वन और लेवल दो दोनों जो हैं यहाँ पर हैं। और जो पंचायती राज विभाग मध्य प्रदेश का है उसके अनुसार जो भी वहाँ का रिजर्वेशन प्रोसेस है उसके आधार पर जो है ये भर्ती प्रक्रिया किया जा रहा है। और यहाँ पर हम यदि टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो है टोटल पोस्ट के बारे में जो है वो बताया गया है कि जो आपके क्षेत्र हैं, यहाँ पर देखेंगे गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र, और फिर यहाँ पर है कि गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि दो जो हैं यहाँ पर प्रथम लेवल अर्थात प्राथमिक में और सेकंड लेवल अर्थात जो आपके जूनियर है उसमें। टोटल पोस्ट की बात करें तो लेवल वन में जो गैर अनुसूचित क्षेत्र हैं इसके लिए जो है आपके टोटल पोस्ट जो हैं वो है ग्यारह हज़ार पाँच सौ और तीन हज़ार पाँच सौ जो हैं वो अनुसूचित क्षेत्र के लिए हैं। फिर उसके बाद उसी तरीके से लेवल टू की बात करें तो तेरह हज़ार चार सौ बीस जो हैं वो गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए हैं और बाकी दो हज़ार पाँच सौ अस्सी जो हैं वो अनुसूचित क्षेत्र के लिए हैं। और टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल पोस्ट जो है यहाँ पर इकतीस हज़ार है, जो कि जनरल कैंडिडेट्स के लिए है, जो अनुसूचित क्षेत्र में भी आते हैं, जो गैर अनुसूचित क्षेत्र में भी आते हैं। और आपको पता होता है कि स्पेशल शिक्षक जो स्पेशल टीचर होते हैं उनके लिए जो है वो टोटल पोस्ट एक हज़ार है। बाकी इसी तरीके से इनका जो है वो अनुसूचित क्षेत्र गैर अनुसूचित क्षेत्र में जो है ये पूरा जो है टोटल वैकेंसी जो है विशेष शिक्षा के भी ये भी आपकी डिवाइड है। फिर यदि हम यहाँ पर आगे चलेंगे तो यहाँ पर जो है आपके दिया हुआ है कि उक्त पदों हेतु इच्छुक आवेदन जो है वो आप दस एक दो हज़ार बाईस से नौ दो दो हज़ार बाईस तक जो है वो आप कर सकेंगे। मतलब एक महीने जो है आप आवेदन इसके लिए कर सकेंगे। दस जनवरी अर्थात आज एक जनवरी है और दस जनवरी से जो है आप आवेदन करना स्टार्ट कर देंगे और नौ फरवरी 2022 तक जो है वो आप आवेदन कर सकेंगे।
इच्छुक जो आवेदन, जिनको आवेदन करना है वो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट की वेबसाइट है, वहाँ से S S O I D के माध्यम से जो है आप ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। विज्ञप्ति तथा जिलेवार जो पदों का विवरण विवरण है वो जो यहाँ के ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि W W W dot education dot Rajasthan dot G O V dot in जो है यहाँ की वेबसाइट है, यहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं कि जो टोटल यहाँ के डिस्ट्रिक्ट हैं उस डिस्ट्रिक्ट में जो है किस तरीके से कितने ज़िले में जो है कितने पोस्ट हैं वो आप वहाँ पर जाकर जो है वो देख सकेंगे। और फिर आगे हम यहाँ देखेंगे कि इच्छुक आवेदन को उसकी योग्यता एवं पात्रता के अनु अनुसार जो है संबंधित पद हेतु ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करना जो है वो अनिवार्य है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दिया गया है कि एक से अधिक पद की योग्यता, यदि आप एक से अधिक पद की योग्यता रखते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप एक से अधिक यदि पद की योग्यता रख रहे हैं तो आपको जो है वो अलग-अलग आवेदन पत्र जो है वो आपको भरना पड़ेगा। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको जो है वो अलग-अलग आवेदन पत्र भरना पड़ेगा। एक ही आवेदन पत्र में जो है आप और यदि पद की योग्यता रखते हैं तो उसके लिए एलिजिबल नहीं है। यदि आप एक से अधिक पद के लिए एलिजिबल हैं तो आपको जितने पद के लिए आप एलिजिबल हैं उतनी बार जो है वो आपको आवेदन करना पड़ेगा। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आपका ऑफलाइन आवेदन जो है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। और फिर यहाँ पर जो है ये दोनों आपके रिजर्वेशन के बारे में बात किया गया है कि जो गैर अनुसूचित क्षेत्र हैं उनके लिए जो है वो किस तरीके का रिजर्वेशन प्रोसेस है और अनुसूचित क्षेत्र जो है उनके लिए किस तरीके का रिजर्वेशन का प्रोसेस है। और आपको पता है कि उनको ही रिजर्वेशन मिलेगा जो वहाँ के मूल निवासी हैं, जो राजस्थान के दूसरे मतलब राज्य से आ रहे हैं, राजस्थान के मूल निवासी नहीं हैं तो उनको किसी भी प्रकार का रिजर्वेशन नहीं मिलता है, भले वो किसी भी कैटेगरी में हो। इतना जो है वो आप ध्यान रखिएगा। फिर हम आगे यहाँ पर चलेंगे। यहाँ पर जो दिया हुआ है कि आवेदन पत्र ऑनलाइन रूप से सबमिट करने के पश्चात जो है आवेदन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, आप फॉर्म भरते टाइम जो है पूरा अच्छे से ध्यान में रखकर फॉर्म भरिएगा, क्योंकि आप जो है इसको एडिटिंग आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर एडिटिंग का प्रोसेस जो है वो नहीं है। और आप यदि कोई गलत सूचना जो है वो भरते हैं तो इसमें आपके सुधार जो है वो भी नहीं जो है ये स्वीकार नहीं किया जाएगा। सुधार का प्रोसेस कोई किसी भी प्रकार का जो आपका करेक्शन एडिटिंग का प्रोसेस है वो यहाँ पर नहीं दिया गया है। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के अंतिम रूप सबमिट करने के पूर्व यह सुनिश्चित करने के ई मित्र जन सुविधा केंद्र स्वयं द्वारा जो यदि आप फॉर्म को भर रहे हैं तो जो भी वहाँ पर भर रहे हैं वो आप सही भरें। आप गलत भरेंगे तो इसमें जो है कोई भी जो है वो आपको न, ए, मतलब जो वहाँ पर है आपका जो है वो मान्य नहीं होगा। और यहाँ पर ध्यान ये भी रखिएगा कि यदि आप यदि कूट रचित, मतलब कूट रचित का मतलब यह है कि आप गलत इन्फॉर्मेशन करते हैं। जैसे आप क्या है कि यहाँ पर पता है आपको कि REET के बेस पे सिलेक्शन होता है, आप REET में अधिक नंबर डालकर जो है यहाँ पर फॉर्म भरते हैं या फिर और जो है कुछ अपनी जाति या फिर कुछ भी छुपा कर भरते हैं, मतलब आप कूट रचित के तौर पर फॉर्म भरते हैं तो आपका जो दस्तावेज है वो जो है वो आपका कैंसिल हो जाएगा। प्लस उसके साथ जो है आपके साथ जो है विरुद्ध कानूनी कार्रवाई भी जो है वो किया जाएगा। यहाँ पर ये बात हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा पूरा जो है वीडियो तक बने रहेगा और यहाँ पर जो है पूरा क्लियर हम कर देंगे। बाकी यहाँ पर फीस के लिए हम बात करें तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि जो वहाँ के जनरल जनरल कैटेगरी के हैं और मध्य राजस्थान के दूसरे राज्य से आ रहे हैं, मतलब राजस्थान के मूल निवासी नहीं हैं और राजस्थान के जो जनरल कैटेगरी हैं उनको आवेदन शुल्क जो है वो सौ रुपये देना पड़ेगा। बाकी जो राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी में आते हैं और जो आपकी ई डब्ल्यू एस हैं उनको सत्तर रुपये देना पड़ेगा। बाकी जो यहाँ पर बहुत सारे राजस्थान में जो है वो अनुसूचित जनजातियाँ होती हैं, तो जो वहाँ पर सहरिया वर्ग के हैं या फिर अनुसूचित जाति के हैं या फिर राज्य के अनुसूचित जाति जो भी वहाँ पर आते हैं तो उनको जो है आपको साठ रुपये जो है वो पेमेंट आपको करना पड़ेगा। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आप यदि पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका मान्य नहीं होगा और आपका जो शुल्क है वो ऑनलाइन के माध्यम से ही जो है वो स्वीकार किया जाएगा। फिर यहाँ पर हम आगे देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है कि आवेदन पत्र में आवेदन के संबंध में किसी भी प्रकार का मार्गदर्शन यदि आप कुछ लेना चाहते हैं वो दस एक दो हज़ार बाईस से नौ दो दो हज़ार बाईस तक आप ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर टाइमिंग भी दिया हुआ है कि साढ़े नौ से छः बजे तक आप, आप जो है फ़ोन करके आप बात कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको टेलीफोन नंबर भी दिया है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि जब संडे ना हो या फिर किसी भी प्रकार का छुट्टी ना हो तब आप फ़ोन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको बताया गया है कि वर्किंग डे में जो है आप फ़ोन या फिर आप कुछ भी सुझाव पाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो है कॉल कर सकते हैं। अब आगे हम चलते हैं यहाँ पर। अब देखिए इसके बारे में हमने बात कर दिया और यहाँ पर हम बात करेंगे कि इस जो हमने ऊपर बात किया है उसमें कौन एलिजिबल है। तो देखिए उसमें वही लोग एलिजिबल हैं जो आपका 26 नौ 2021 को REET का एग्ज़ाम दिया था, अर्थात REET लेवल वन और REET लेवल टू जिन्होंने दोनों एग्ज़ाम दिया था या फिर जिन्होंने एक एग्ज़ाम दिया था, तो आप उसमें जितना नंबर लाए हैं उसी के नंबर के बेस पे आपका सिलेक्शन होता है। क्योंकि आपको पता है कि REET जो है, REET का जो आपका फाइनल नंबर होता है उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होता है। यूपी टीईटी की तरह नहीं होता है, REET जो है एक तरीके से सुपर टीईटी होता है, ये आपका फाइनल सिलेक्शन होता है। और REET में जितना आप अधिक नंबर स्कोर करेंगे उसी नंबर के बेस पे जो है वो आपका सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि हमने बोला कि REET के बेस पे जो है आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, तो यहाँ पे जो CTET होता है वो जो है यहाँ पर एलिजिबल नहीं होता है। तो जिन्होंने भी पहले से CTET क्वालिफाई है उनके लिए नहीं है, वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। लेकिन उनके लिए भी आगे हम एक बात करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जिन्होंने भी REET का एग्जाम आपको पता है कि छब्बीस नौ दो हज़ार इक्कीस को हुआ था, तो जिन्होंने भी REET का एग्जाम छब्बीस नौ दो हज़ार इक्कीस को दिया है और वो क्वालिफाई हैं, क्योंकि आप ध्यान रखिएगा कि आपको क्वालिफाई होना तो ज़रूरी ही है। जो अदर स्टेट से आ रहे हैं उनको साठ परसेंट या फिर जो जनरल के हैं वो साठ परसेंट, और बाकी जो राजस्थान के जो मूल निवासी हैं और जो कुछ अनुसूचित जाति या फिर कुछ उनको अनुसूचित जाति के कुछ डिपार्टमेंट होते हैं, कुछ ज़िले होते हैं, तो उनको जिस तरीके से रिजर्वेशन का प्रोसेस मिलता है उस रिजर्वेशन के थ्रू जो है वो यहाँ पर क्वालिफाई हैं तो वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए, आवेदन करने का मतलब ये नहीं है कि आप REET एग्जाम में जो है पास हैं तो आपको फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। REET एग्जाम में पास होने के लिए यदि हम जनरल कैंडिडेट की या फिर अदर स्टेट की बात करें तो आपको जो है साठ परसेंट लाना होता है, अर्थात नब्बे नंबर। आप नब्बे नंबर लाते हैं डेढ़ सौ में से तो आप क्वालिफाई होंगे, लेकिन आपको फाइनल जो सर्विस होता है वो नहीं दिया जाएगा, क्योंकि इसमें से अब इसमें से जो है आपके मेरिट बनेगा। अब नब्बे नंबर से अधिक जिनका ऊपर हाई बहुत ज़्यादा मेरिट रहेगा और टोटल पोस्ट जो है उस मेरिट में आप आते हैं तो आपका जो है वहाँ पर सिलेक्शन वो जो है हो जाएगा। तो यहाँ से ये बातें क्लियर हो गया कि आपका REET में जितना आप अधिक नंबर लाए होंगे उस अधिक नंबर के बेस पे आप यदि जो टोटल सीट ऊपर हमने बताया था उसमें आपका मेरिट आता है तो उस मेरिट में यदि आप आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी आपका नब्बे से अधिक नंबर आया है REET में तो आप इसके लिए आवेदन जो है वो कर सकते हैं। और हमने बता भी दिया कि आपका शुल्क जो है वो सौ रुपये लगेगा, सत्तर रुपये लगेगा और साठ रुपये जो भी अलग अलग कैटेगरी के हैं उन फीस के लिए जो है हम वहाँ पर जो है वो डिवाइड कर दिए हैं, ऊपर जो है वो आपको दिया गया था। बाकी अब यहाँ पर हम पेपर टू की बात करें, पेपर वन, तो देखिए आपने REET पेपर वन और पेपर टू दोनों दिया है तो आपको दोनों जो है वो आवेदन करने पड़ेंगे। एक ही आवेदन में दोनों नहीं होगा, आपको अलग अलग जो है वो आवेदन करेंगे। बाकी जैसे जो पेपर टू होता है अर्थात जूनियर का जो पेपर होता है उसके लिए जो टोटल कैटेगरी वाइज अर्थात एसएसटी का या फिर साइंस का और या फिर इसके अलावा जो ड्राइंग का या फिर जो और भी कैटेगरी वाइज टीचर होते हैं उनके लिए भी जो है वो टोटल पोस्ट बताया गया है कि उनका भी पोस्ट जो है वो किस तरीके से डिफाइन जो है वो किया गया है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है जिन्होंने REET का एग्जाम दिया है वही जो है वो एलिजिबल है। फिर आगे हम यहाँ पर बात, बात करेंगे कि जो नया REET का एग्जाम है, और यहाँ पर हम थोड़ा सा यहाँ पर भी हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है वो क्या दिया हुआ है कि जो भी कैंडिडेट्स REET में पास हुए हैं उनके दस्तावेजों का सत्यापन जो है वो सत्यापन करने के लिए बुलाया जाएगा। जैसे आप REET में इसकी हम जो बात कर रहे हैं इसमें आप आवेदन करेंगे, जिन्होंने REET का एग्जाम दिया था वो आवेदन करेंगे, फिर आवेदन करने के बाद एक मेरिट लिस्ट जो है वो जारी किया जाएगा। फिर उस फिर जो है आप उस मेरिट लिस्ट में होंगे तो मेरिट लिस्ट में होंगे तो आपको जो है राजस्थान के कार्यालय में, जहाँ भी कार्यालय में उन्होंने वो बुलाएंगे और फिर आपका जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करेंगे। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करने के बाद जो है आप जहाँ भी आपको जो है या तो प्राइमरी या फिर मिडिल जिसमें भी आपका सिलेक्शन होता है उसमें आपको तो पहले नंबर तो बुलाया जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। फिर वेरिफिकेशन होने के बाद जो है वो आपको स्कूल के लिए बताया जाएगा कि आप जो है इस स्कूल में अपना सेलेक्ट करिए, जिस तरीके से यूपी में या फिर अदर स्टेट में होता है तो वहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद जो है आपका ज्वाइनिंग का प्रोसेस जो है वो होता है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके का बात हुआ है। फिर यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह का सिलेक्शन होता है, तो हमने आपको पहले ही बता दिया कि जो भी कैंडिडेट्स के दस्तावेज सत्यापन के बाद जो जो है उन्होंने reet का जो है वो आपको प्रमाण पत्र जो है वो दिया जाएगा। इस प्रमाण पत्र मिलने के बाद उम्मीदवार राजस्थान के सरकारी स्कूलों में जो है एक से आठ तक के शिक्षक जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि आप जो है एक तरीके से मान लीजिए कि ये आपका अप्लाई ही हो रहा है, क्योंकि आप जब अपना नंबर या फिर और जो डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पर अप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद जो फाइनल आपका मेरिट आएगा उस मेरिट के बेस पे जो है वो आपका एक मेरिट आएगा, फाइनल मेरिट। फिर उसके बाद जो है आपका वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। वेरिफिकेशन में आप यदि सत्यापित होते हैं, किसी भी प्रकार का गलत नहीं होता है, तो फिर एक फाइनल जो है वो आपका मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा और उसी मेरिट लिस्ट के आधार पर जो है आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। आप ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा और स्कूल में जो भी आपको स्कूल मिले उस स्कूल में जो है आप कार्यरत, आप काम जो है करना स्टार्ट कर देंगे। फिर यहाँ पर गुड न्यूज़ उनके लिए है जो नए reet के बारे में बात करते हैं। वहाँ पर जो है आपके बत्तीस हज़ार reet के बारे में हमने ऊपर टोटल बात किया था, उसका एक तरीके से आप कह सकते हैं कि एक तरीके से साधारण तौर पे काउंसलिंग आप कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पर फ्रेश यदि नए की बात करें तो 2022 में जो है 14-15 मई को जो है वो reet की परीक्षा आयोजित की जाएगी और जिसमें टोटल पोस्ट के बारे में बात किया गया है बीस हज़ार, और बीस हज़ार में जो ये पोस्ट टोटल हैं इसमें जो है आपके स्पेशल टीचर भी जो है वो शामिल रहेंगे और युवाओं को जो है रोजगार के नए अवसर जो है वो मिलेंगे। तो जो कोई भी reet का प्रिपरेशन कर रहा है तो वो अपने तैयारी में लग जाइए। चौदह पंद्रह मई को जो है बीस हज़ार पद के लिए जो है वो आपका reet का एग्जाम जो है वो कराया जाएगा। फिर उसके बाद जो है यहाँ पर भी कुछ बताया गया कि पैरा टीचर, शिक्षाकर्मी, मदरसा पंचायत सहायकों की जो कोई भी समस्या है सुप्रीम कोर्ट से जैसे ही कोई डिसीजन आता है तो उस निर्णय को जो है वो देखते हुए एक टाइम लिमिट मतलब कम समय में जो है ये प्रक्रिया जो है वो पूरी कर ली जाएगी। तो फ्रेंड्स ये जो था reet के बारे में था। यदि आप reet या फिर टीचिंग शिक्षक भर्ती से कोई भी आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं और जो कोई फिर इन्फॉर्मेशन आता है तो यहाँ पर जो है हम शेयर कर देते हैं, तो आप सर्च भी कर सकते हैं Right to Education। बाकी जो है इसका लिंक जो है हम कमेंट बॉक्स में दे देंगे, तो वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। जो कोई भी इंपॉर्टेंट नोट्स या फिर पीडीएफ या फिर जो कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है तो यहाँ पर जो है हम शेयर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स अब कोई डाउट तो हमें नहीं लगता है कि रहा होगा, बाकी इसके बाद भी कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जो है वो टेलीग्राम का लिंक रहता है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। बाकी कमेंट में भी जो है वो आप अपना डाउट शेयर कर सकते हैं, वहाँ पर जो कुछ भी होगा हम उसका रिप्लाई जो है वो ज़रूर कर देंगे। और यहाँ पर एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि ये जो हम टोटल बत्तीस हज़ार पोस्ट की बात कर रहे हैं इसमें सिर्फ वही लोग एलिजिबल हैं जिन्होंने reet का एग्ज़ाम जो है आपको पता है कि नौवें महीने अर्थात सितंबर में जो है 2021 में आपका reet का एग्ज़ाम हुआ था। तो जो कोई भी इस reet एग्ज़ाम में जो है शामिल हुआ था, जिन्होंने भी पास हुआ है, वो सिर्फ कैंडिडेट जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जिनके पास CTET है, यहाँ पर CTET से कोई मतलब नहीं है। जिन्होंने CTET पास हो या फिर न पास हो उनके लिए यहाँ पर कोई नहीं है। जो CTET पास है उनको जो है यहाँ पर अप्लाई नहीं करना है, वो एलिजिबल नहीं है। जो सिर्फ reet का एग्ज़ाम दिए थे वो सिर्फ जो है वो एलिजिबल हैं। बाकी नए पोस्ट की हमने बात कर दिया कि चौदह पंद्रह मई को जो है आपका नए reet का एग्जाम जो है वो होगा। टोटल पोस्ट जो है वो बीस हज़ार, तो बीस हज़ार पोस्ट के लिए आपके चौदह पंद्रह मई को जो है वो आपका एग्जाम कराया जाएगा। तो ये था इन्फॉर्मेशन reet के बारे में। तो मुझे नहीं लगता कि अब कोई डाउट होगा। यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो बिल्कुल कर लीजिएगा।
लाइक भी कर लीजिएगा और शेयर भी आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. आप सभी लोगों को फिर से नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you.